दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे चूने के बारे में। यहाँ पर हम खाने वाले चूने की बात कर रहे हैं जो पान में लगाकर खाया जाता है। अगर आप सही मात्रा में चूना खाते हैं ना तो 80 प्रकार के रोग आपको छू भी नहीं पाएंगे। जी हाँ, चूने के बारे में स्वर्गीय श्री राजीव दीक्षित जी द्वारा बताया गया है। लाखों लोगों ने इसे आजमाया और बहुत ही जबरदस्त इसका जो प्रभाव है लोगों ने पाया हुआ है। तो हम इसी चूने के बारे में आज इस वीडियो में बात करेंगे और जानेंगे कि वो कौन-कौन से बीमारियां हैं जो चूना खाने से खत्म हो जाएंगे या फिर वो रोग पूरी जिंदगी कभी होगी ही नहीं। आपके दिमाग में एक सवाल आता रहा होगा कि भाई चूने में ऐसा क्या है जो इतनी सारी समस्याओं को ठीक करता है, इतना पावरफुल है। साथ ही ये भी सोच रहे होंगे कि चूने को कितनी मात्रा में सेवन करना चाहिए, क्योंकि आपको पता होगा कि चूना मुंह को काटता भी है। तो इसलिए सबसे पहले हम इसके डोज के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए, आपको चूना कभी भी खाना है ना तो गेहूं के दाने के बराबर खाना है, इससे ज्यादा चूना कभी भी नहीं खाना है। और आपको इसे कैसे खाना है ये भी जानना जरूरी है, तभी आपके शरीर में यह फायदा करेगा। तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम इससे जो दूर होती है वो अगर आपको कितने भी साल से, कितना भी पुराना नपुंसकता से आप अगर परेशान हैं तो इसके लिए बहुत ही रामबाण काम करता है ये चूना। इसे आप गन्ने के रस के साथ इसे लेते हैं, यानी कि एक गिलास गन्ने का रस लेना है, उसमें गेहूं के दाने के बराबर जो चूना है उसको डाल देना है, घोल लेना है और इसे आपको पी लेना है। ऐसा आप एक साल तक पीजिए, नपुंसकता से रिलेटेड सारी प्रॉब्लम से आप निजात पा लेंगे और बहुत ही जबरदस्त आपका पावर बढ़ेगा। गन्ने के जूस के सीजन में आप गन्ने का जूस पीजिए। अगर आपको गन्ने का जूस नहीं मिलेगा तो आप इसे अनार के जूस के साथ में ले सकते हैं, बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। दरअसल नपुंसकता से मतलब यह है कि अगर आप में शुक्राणु की कमी है या माताओं बहनों को अगर अंडाणु में कमी है, इसकी वजह से अगर बच्चा पैदा होने में प्रॉब्लम हो रही है, यानी कि माँ बनने में प्रॉब्लम हो रही है, बाप बनने में समस्या पैदा हो रही हो, तो ऐसे में आप दोनों के लिए प्रयोग बहुत ही इफेक्टिव है। आप दोनों ही इसे गन्ने के रस में ले सकते हैं और अगर किसी वजह से गन्ने का जूस नहीं मिल रहा हो तो इसे अनार के रस में लीजिए। अगर अनार का रस भी आपको नहीं मिल रहा हो तो आप इसे दाल में मिक्स करके ले सकते हैं। अगर नपुंसकता यानी कि अगर शुक्राणुओं की कमी की वजह से, अंडाणुओं की कमी की वजह से अगर कोई समस्या आ रही हो तो आप एक साल तक इसका सेवन करें, सौ फीसदी आपको इसका प्रभाव मिलेगा। और इसके अलावा अगर आपके बच्चे की लंबाई नहीं बढ़ रही है, लंबाई बढ़ाने के लिए तरह तरह के उपाय करके थक चुके हैं, तो आप लंबाई बढ़ाने के लिए चूने का सेवन कर सकते हैं। कैसे सेवन करना है आइए जानते हैं। इसका जबरदस्त इफेक्ट जो है वो दही में होता है। जी हाँ, दही में चूना घोलिए और सुबह सुबह ले लीजिए। इसे सुबह खाली पेट लेना है। मैं एक बात आपको बता देता हूं, खाली पेट ही इसका असर जबरदस्त रहता है। तो इसे गन्ने के जूस में ले सकते हैं, मौसम्बी के जूस में ले सकते हैं, दाल में डालकर ले सकते हैं या फिर आप दही के साथ ले सकते हैं। ये भी नहीं है तो आप पानी में ले सकते हैं। सुबह खाली पेट अगर एक गेहूं के दाने के बराबर अगर आपके शरीर के अंदर चूना जाता है तो ये बहुत बड़े बड़े इफेक्ट आपके बॉडी में लेकर आएगा, बहुत ही जबरदस्त प्रभाव देगा। इसके बाद अगर हम बात करें जिन बच्चों में दिमागी कमजोरी है, यानी कि याददाश्त की कमी होती है, दिमाग कम चलता है, उनको यह चूना बहुत ही जबरदस्त लाभ करता है। दिमाग तेज करने का काम करता है, इससे याददाश्त बढ़ती है, यानी कि जितने भी पढ़ने वाले बच्चे हैं उनको चूना खाना चाहिए। बहुत ही जबरदस्त इफेक्टिव चीज है ये दिमाग के लिए। इसके अलावा जो प्रेग्नेंट माएँ बहनें हैं उनमें भी ये जबरदस्त काम करता है। लेकिन आप याद रखें, कभी भी अगर प्रेग्नेंट लेडी को चूना खिलाएं तो अनार के जूस में मिलाकर खिलाएं। इससे क्या-क्या बेनिफिट होगा वो हम जान लेते हैं। तो सबसे पहला जो लाभ होगा, डिलीवरी बिल्कुल नॉर्मल होगी, किसी भी प्रकार की बिल्कुल भी समस्या नहीं आएगी। इसके बाद बच्चा बिल्कुल हिष्ट पुष्ट तंदुरुस्त पैदा होगा। और तो और उसके बाद जो लाभ है उसका सबसे बड़ा ये है कि बच्चा जिंदगी में कभी भी बड़े रोग से ग्रसित नहीं होगा, कभी भी कोई बड़ा रोग उसको नहीं होगा। साथ ही बच्चा बहुत ही होशियार, इंटेलिजेंट होगा। तो इतने सारे फायदे हैं। तो गर्भवती माएँ बहनों को आप इसका प्रयोग करा सकते हैं। इसके लिए एक गिलास अनार का जूस लीजिए, उसमें गेहूं के दाने के बराबर चूना मिला लीजिए, घोल लीजिए और उसे पिला लीजिए। रोजाना पिलाना है, बहुत ही जबरदस्त प्रभाव आपको देखने को मिलेगा। चूंकि चूना कैल्शियम का सबसे बड़ा स्रोत है, घुटनों के दर्द में बहुत जबरदस्त काम करता है। घुटनों का दर्द, कंधे का दर्द, इसके अलावा माँ बहनों को अक्सर कमर का दर्द होता रहता है, तो इसमें ये इतना जबरदस्त काम करता है कि आप हैरान हो जाएंगे। जैसे जैसे उम्र ढलती है, लोगों को टेढ़े होकर चलने की प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, यानी कि रीढ़ की हड्डी की वजह से लोग टेढ़े हो जाते हैं, शरीर झुक जाता है, शरीर में कैल्शियम की कमी होने लगती है। और शरीर में कैल्शियम की कमी होने से क्या होता है कि जो रीढ़ की हड्डी का जो ज्वाइंट्स होते हैं उसमें दूरियां आ जाती है, वो लोग झुक जाते हैं और झुक करके जब खड़ा होने की कोशिश करते हैं तो उसमें दर्द होता है, पेन होता है। तो इन सभी समस्याओं से निजात पाने के लिए आप इस चूने का इस्तेमाल करें, यानी कि चूना आप उसको खिलाएं। हड्डियों का रोग हो गया है, हड्डियों से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो गई हो, हड्डियां टूट गई हैं, अगर आप उसको ज्वाइंट करवाते हैं, प्लास्टर लगवाते हैं, तो उस कंडीशंस में भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। तो इससे क्या होगा, बहुत ही जल्द रिकवर हो जाएगा, हड्डियां जुड़ जाएंगी, साथ ही हड्डियों में मजबूती आएगी। इसके अलावा दांतों में ठंडा गर्म पानी का लगना, मीठे का लगना, खट्टे का लगना, ये सारी की सारी समस्याओं में यह रामबाण काम करता है। दांतें अगर हिलने लग गए हैं, कुछ उम्र के बाद जो दांते हैं हिलने लग जाते हैं, पूरे जबड़े दर्द होने लगते हैं, थोड़ी सी कठोर चीज आप चबा नहीं पाते, तो ऐसे में चूने का प्रयोग कर सकते हैं। तो दांत मसूड़ों के साथ बिल्कुल जम जाएगा। किसी भी चीज को जबरदस्त प्रेशर देकर आप उसे चबा सकते हैं।
तो काफी लोग अभी कहेंगे कि भैया जो लोग पान खाते हैं, है ना, उसमें तो चूना होता है, तो उनके दांत तो कभी खराब नहीं होने चाहिए या उनको तो हड्डियों से संबंधित कोई रोग होने नहीं चाहिए। तो देखिए, जो लोग चूना खाते हैं वो बहुत अच्छा काम करते हैं। पान के साथ चूना खाना बहुत ही अच्छा है, लेकिन अगर उसी पान में कत्था, तंबाकू वगैरह डाल दिया जाए तो फायदे करने की जगह वो नुकसान पहुंचाता है। ऐसा नहीं है कि पान में चूना लगाने से फायदा नहीं करेगा, लेकिन सिर्फ पान में चूना सौंफ डालकर खाइए, इलायची डालकर खाइए, सौंठ डालकर खाइए, जिससे आपके शरीर में फायदा मिलेगा। लेकिन वहीं अगर आप तंबाकू और कत्था वगैरह डाल दिए तो फायदे की जगह आपको नुकसान मिलेगा। लेकिन बाकी जो चूना लेने का जो तरीका मैंने बताया, आप उसी तरीके से जरूर लें, आपको बहुत जबरदस्त फायदा होगा। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों परिवार के सदस्यों के साथ शेयर करें और अब तक आपने Rudra Home Remedies को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज दोस्तों सब्सक्राइब कर लें। मिलता हूं अगले वीडियो में। जय हिंद।